प्रदेश में कोरोना वाइरस को लेकर लॉकडाउन जारी है वहीं कोटा में कोचिंग करने वाले अन्य जिलों और राज्यों के फंसे छात्रों को राज्य सरकार के निर्देश पर भेटने के प्रकरिया शुरू की जा चुकी है जिसके तहत दोलपूर निवासी 36 स्टूडें कोटा में रह रहा था तैयारी कर रहा था मेडिकल की और मुझे वाहां खाने की प्रॉब्म मारी थी सबसे जाता और कोचिंग बंद हो जुगी थी ट्रेस्ट हो नहीं रहे थे और डिप्रेसन मारा था अब आज यहां आगे कैसा लग रहा है यहां अच्छा लग रहा है करेब आए होंगे मा कोटा से तो सारी चले गए दोल पर तो